ठीक है, Kumar Gaurav हमारे साथ बने हुए हैं। Kumar Gaurav, क्योंकि BJP भी आज बड़ा बदलाव करने जा रही है, कई महासचिवों की नियुक्ति होने जा रही है, कई राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाए जाएंगे, तो क्या समीकरण रहेगी और क्या स्ट्रेटेजी रहेगी BJP की इन नई नियुक्तियों के बारे में?
देखिए, जाहिर तौर पे इस हफ्ते के अंदर ये तमाम बदलाव आपको सामने होते हुए नजर आएंगे। पिछले 4 दिनों से लगातार बैठक हुई है, कल रात को आखिरी बैठक हुई। संगठन के लिहाज से जो महत्वपूर्ण था उसमें जेपी नड्डा और गृह मंत्री अमित शाह और बीएल संतोष जो कि संगठन महामंत्री हैं वो मौजूद थे। और एक तरह से मोटे तौर पर अब सहमति ये बनी है कि पार्टी का जो पदाधिकारियों का पद है, पद की संख्या है, उसको भी बढ़ाया जाए। तो लिहाजा पार्टी में बदलाव और साथ में एडिशन, ये दोनों होना है, ये तय है। लगभग 5 नए महासचिव पार्टी बनाएगी, 5 से 6 नए राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पार्टी बनाएगी, 5 के आसपास नए सचिव भी पार्टी बनाएगी। इतना ही नहीं, 6 राज्यों में प्रदेश अध्यक्ष को बदला जाएगा, नए प्रदेश अध्यक्ष दिए जाएंगे। लोकसभा चुनाव सामने है, 3 राज्यों में इधर हिंदी भाषी 3 राज्यों में विधानसभा चुनाव भी है। इसके अलावा तेलंगाना में भी विधानसभा चुनाव है, मिजोरम में भी विधानसभा चुनाव है। इसके अलावा लोकसभा के लिहाज से 6 से 7 राज्यों के प्रभारी बदले जाएंगे, जो राज्य प्रभारी होते हैं, जिसमें जम्मू कश्मीर, तेलंगाना, मध्य प्रदेश समेत कई राज्य, इसमें उत्तर प्रदेश सबसे महत्वपूर्ण वो राज्य शामिल है। तो जाहिर सी बात है 2023 में होने वाले विधानसभा चुनाव और 2024 के लोकसभा चुनाव, 2024 का लोकसभा चुनाव सबसे बड़ा है, उस लिहाज से उसको नज़र में रखते हुए पार्टी को एक नए कलेवर में आलाकमान लाना चाहता है। चूँकि काफ़ी लंबे समय से अभी जो भी महामंत्री हैं या सचिव हैं काफ़ी लंबे समय से हैं। जेपी नड्डा को भी एक्सटेंशन मिला, वो कम से कम 2024 के चुनाव तक तो वो राष्ट्रीय अध्यक्ष रहेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन युवाओं की टीम को भी आगे लाना है, चूंकि कई जगह आपने देखा जैसे कि कर्नाटक में पार्टी को एक झटका लगा क्योंकि वहाँ वीएस येदियुरप्पा थे, उनको हटाकर नए बोम्मई को मुख्यमंत्री बनाया गया, लेकिन वो उस लेवल तक नहीं पहुँच पाए कि उनकी लोकप्रियता जो पुराने बुजुर्ग नेता थे येदियुरप्पा उनकी तरह हो पाए और पार्टी को वहां हार का सामना करना पड़ा। उसी तरह से संगठन में नए लोगों को लाकर उनको एक तरह से तैयार करना है आगे की राजनीति के लिए, ये पार्टी की सोच है। और उसी लिहाज से 2024 में नई ऊर्जा के साथ वो उतरना चाहती है, नई जिम्मेवारी नए लोगों को देना चाहती है। इन सभी चीज़ों को सोचकर BJP में बदलाव की तैयारी की जा रही है और आने वाले एक हफ्ते के अंदर आप देखेंगे कि वो बदलाव आपको ज़मीन पर होते हुए नजर आएंगे।
ठीक है,
तमाम लिस्ट आएगी, संख्या तो बढ़ाई ही जाएगी, जो एक पद पर बने हुए हैं उनको भी बदलकर दूसरे राज्य का प्रभार या उनको फिर बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है।
ठीक है, देखना यह है कि कोई सरप्राइजिंग फैक्टर BJP की इस
जी।